तो गाइज आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आपके सिस्टम में जिसमें आपका विंडोज सेवन Install है, उस सिस्टम में आप एक WiFi कनेक्ट कर रहे हो USB WiFi, जिसका मॉडल है eight zero two point one one N. उसे कनेक्ट करने के बाद और आपका WiFi शो नहीं हो रहा है और आप इंटरनेट यूज़ नहीं कर पा रहे हो, तो आप इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हो।
तो गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे भी क्लिक कर ले। तो गाइज़ जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मैं अपने सिस्टम में अभी फिलहाल विंडोज़ सेवन यूज़ कर रहा हूँ और मैं अपने सिस्टम में WiFi कनेक्ट कर रहा था, जिसमें मैं एक WiFi परचेज़ किया हूँ USB WiFi, जिसका मॉडल है eight zero two point one one N. तो वो मैं WiFi परचेज़ किया था कि मैं अपने सिस्टम में WiFi कनेक्ट करके मैं इंटरनेट मैंने यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे मैं अपने WiFi को कनेक्ट कर रहा हूँ अपने सिस्टम में, तो यहाँ पे मेरा WiFi का यहाँ पे सिंबल शो होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे मेरा WiFi का सिंबल यहाँ पे शो नहीं हो रहा है और जिस कारण से मैं इंटरनेट भी यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे मेरा जो WiFi का सिंबल है यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो आपको करना ये है कि जैसे ये आपका प्रॉब्लम मान के चलिए आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको करना ये है कि सबसे पहले तो आपको अपने उस USB WiFi को अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे अपने सिस्टम में कनेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मैं अपने सिस्टम में कनेक्ट कर लिया हूँ USB WiFi को, और ये जो प्रॉब्लम आता है ज़्यादातर ड्राइवर के कारण आता है। अगर आपका उस WiFi का ड्राइवर आपके सिस्टम में Install नहीं है तो यहाँ पे आपका जो कॉर्नर साइड में आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपका WiFi का सिंबल यहाँ पे शो नहीं करेगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं अपने सिस्टम में WiFi मैंने USB WiFi को कनेक्ट किया हूँ कि नहीं, जैसे मैं आपको उसके ड्राइवर में जाकर दिखाता हूँ। और यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ कि आपका जो ड्राइवर है, मेरा जो ड्राइवर है WiFi USB WiFi वाला, वो मिसिंग भी है। जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल पैनल में आ गया हूँ। कंट्रोल पैनल में आने के बाद और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन में चले जाना है। इस ऑप्शन में जाने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मेरा जो ड्राइवर है WiFi driver जो है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो उसका मॉडल भी यहाँ पे शो हो रहा है eight zero two point one one N. तो यहाँ पे जो मेरा WiFi है, मेरा WiFi driver है यहाँ पे मिसिंग है, जिस कारण से ये मेरा WiFi का सिंबल यहाँ पे कॉर्नर साइड में, राइट साइड के बॉटम के कॉर्नर में यहाँ पे WiFi का सिंबल नहीं शो हो रहा है। तो आपको मैं बताता हूँ कि करना क्या है कि आपको सबसे पहले तो मेरे टेलीग्राम चैनल में जाना है, और मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, और मैं उस टेलीग्राम चैनल में एक सॉफ्टवेयर दिया हूँ, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ। तो ये मेरा सॉफ्टवेयर है। तो आपको करना ये है कि आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में जाकर इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है, और आपको करना भी ये भी है कि आपको मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन भी कर लेना है, और मैं वहाँ पे और भी सॉफ्टवेयर वगैरह डालता रहता हूँ, वीडियो कंटेंट्स वगैरह डालता रहता हूँ जो आपके काम में आएगा। तो आपको सबसे पहले तो मेरे टेलीग्राम चैनल में जाके इस सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो रियल टेक विंडोज़ ड्राइवर, तो आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है, और आपको करना ये है कि आपको इस सॉफ्टवेयर को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे आप इस पर राइट क्लिक करोगे और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा।
तो एक्सट्रैक्ट here का ऑप्शन तभी देखने को मिलता है जब आपके सिस्टम में जिप फाइल माने जिप सॉफ्टवेयर जो है, विनरार जो जिप सॉफ्टवेयर है वो आपका Install रहेगा आपके सिस्टम में, तभी आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपके सिस्टम में विनरार जो सॉफ्टवेयर है, जिप फाइल का जो सॉफ्टवेयर है, अगर आपके सिस्टम में Install नहीं है तो आप सबसे पहले विनरार को आप Install कर लीजिए और उस सॉफ्टवेयर का भी वो, वो सॉफ्टवेयर भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में ही मिल जाएगा, तो आप वहाँ से download कर सकते हैं। इन दोनों सॉफ्टवेयर को आप download कर सकते हैं। और विनरार को Install करने के बाद अब आपको इस फाइल पे राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा जो फाइल है वो एक्सट्रैक्ट हो चुका है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपके सामने एक फोल्डर यहाँ पे शो होगा, इस तरह का फोल्डर शो होगा एक्सट्रैक्ट होने के बाद। तो आपको इस फोल्डर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे कुछ फाइल्स और कुछ सेटअप फाइल्स वगैरह है, वाईफाई का ही है। तो आपको करना ये है कि आपको जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको सेटअप फाइल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आपको करना ये है कि आपको इस सेटअप फाइल को ओपन करना है। जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ तो यहाँ मेरा जो सेटअप फाइल है यहाँ पे Install होना स्टार्ट हो गया। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये सेटअप फाइल जो है Install होने लगेगा। ये आपके वाईफाई का ड्राइवर सॉफ्टवेयर है, तो ये सॉफ्टवेयर जो है ये ऑटोमेटिकली आपका Install होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड आपको यहाँ पे वेट करना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देखोगे, ये मेरा जो सॉफ्टवेयर है Realtek U S B wireless LAN का जो ये सॉफ्टवेयर है, ड्राइवर जो है, ये मेरा कम्प्लीटली Install हो गया है। और Install होने के बाद और आपको करना ये है कि आपको इसे फिनिश पे क्लिक करना है। फिनिश करने के बाद जो आपका सिस्टम है वो एक बार रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होने के बाद जो आपका वाईफाई है, WiFi driver है, वो आपका Install हो जाएगा और आप वहाँ पे वाईफाई कनेक्ट कर आप इंटरनेट को यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसे फिनिश कर देता हूँ। तो गाइज जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मेरा जो सिस्टम है वो कम्प्लीटली रीस्टार्ट हो चुका है। और रीस्टार्ट हो जाने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे राइट साइड के बॉटम कॉर्नर में आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मेरा जो वाईफाई है यहाँ पे शो हो रहा है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको करना ये है कि आपको इस वाईफाई पे क्लिक करना है। वाईफाई पे क्लिक करने के बाद जैसे मैं यहाँ पे Redmi four से कनेक्ट हो जाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मेरा जो वाईफाई है यहाँ पे कम्प्लीटली कनेक्ट हो चुका है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। और मैं आपको अपने गूगल क्रोम में मैंने गूगल को ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि मेरा जो वाईफाई है वो वर्क कर रहा है कि नहीं। मैं आपको जो सॉल्यूशन बताया है उससे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है कि नहीं, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ प्रूफ के तौर पे। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मेरा जो गूगल क्रोम है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो चुका है। अब मैं यहाँ पे टॉप की ओर टाइप करके सर्च करता हूँ, मैं टाइप करके ओपन करता हूँ गूगल डॉट कॉम और मैं यहाँ पे चेक करता हूँ कि यहाँ पे मेरा जो गूगल डॉट कॉम है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो रहा है कि नहीं। तो जैसे मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ गूगल डॉट कॉम, तो मैं यहाँ पे गूगल डॉट कॉम को टाइप कर दिया हूँ। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा जो गूगल डॉट कॉम है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि मेरा जो इंटरनेट है वो प्रॉपर वे से यहाँ पे वर्क कर रहा है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।